कोर्बा में बेमौसम बारिश से हुए नुकसान का ततकाल होगा आंकलन कलेक्टर रानू साहू ने देर निर्देश ठंड से बिमार लोगों के हिलाज के लिए स्वास्त विभाग को सभी तैयारिया करने को भी कहा पूरे प्रदेश सहित कोर्बा जिले में भी पिछले दिनों हुए बेमौसम बारिश के कारण फसलों और घरों को हुए नुकसान का ततकाल आंकलन करने के निर्देश कलेक्टर रानू साहू ने सभी राईश अधिकारियों को दिये हैं उन्होंने बेमौसम बारिश के कारण धान खरी दी केंद्रों में रखे धान को भीगने से बचाने के बारे में भी आधिकारियों से जानकारी ली कलेकटर ने निर्देशित किया है कि संग्रहन केंद्रों में धान को बारिस में भीगने से बचाने के लिए कैप कवर या तिरपाल से ढख कर रखा जाए और केंद्रों में पानी निकासी की विवस्था की जाए कलेक्टर ने बड़ती ठंड को देखते हुए लोगों के बीमार होनी की संभावना भी जताई है और जिला अस्पतार सहित सभी स्वास्त केंद्रों में किसी भी आकस्मिक इस्तिती से निपटने के लिए सभी तैयारिया रखने के निर्देश स्वास्त विभाग के अधिकारियों को दिये हैं रानो साहु ने बढ़ती ठंड को ध्यान में रखते हुए कोरोना संक्रमन के बढ़ने की भी आशंका जताई है और सर्दी खासी होने पर लोगों का कोविर टेश्ट करने के भी निर्देश अधिकारियों को दिये हैं मेडियाफोर सपोर्ट के लिस अन्टोश अगर्वाल के रिपोर्ट